षष्ठो अध्याय प्रमेह चिकित्सा। प्रमेह की परिभाषा है प्रभुत मात्रा में विकृत मूत्र का त्याग करना प्रमेह शब्द का अर्थ है, अर्थात बार बार और प्राय गंदले मूत्र का त्याग करना प्रमेह कहलाता है। अब नेक्स्ट है प्रमेह की निरुक्ति। प्र उपसर्ग पूर्वक मिह शरण्य धातु से घ्य प्रत्यय करने पर प्रमेह शब्द बना है। अब है प्रमेह का निदान। इसमें श्लोक है आस्या सुखम स्वपन सुखम दधिनी ग्राम्य ओदक अनुपरसा प्यांसी नव अन्नपानम गुड़ वैकृतम च प्रमेह हेतु कफ कृच सर्वम। अब इसकी हिंदी है सुखपूर्वक गद्देदार आसन पर बैठना, सुखपूर्वक शयन करना, दधि ग्राम्य मांस का अति मात्रा में सेवन, अति दुग्ध का सेवन, कफवर्धक पदार्थों का सेवन, दीवा स्वपन, अव्यायाम, आलस्य और गुड़ के विकार का अति सेवन, यह प्रमेह के निदान है। अब हम बात करते हैं संप्राप्ति की। कुपित वात पित्त कफ दोष मूत्राशय में जाकर मूत्र को दूषित कर अपने लक्षण वाले वातज पित्तज कफज प्रमेहों को उत्पन्न करते हैं। अब हम दोषों के अनुसार उनकी संप्राप्ति और उनके भेद के बारे में पढ़ेंगे। वात पित्त कफ तीनों दोषों के अनुसार अलग-अलग संप्राप्ति बताई गई है और उनके भेद बताए गए हैं। हम पहले बात करते हैं कफज प्रमेह की। इसकी संप्राप्ति है कफ कारक वस्तुओं का सेवन। अगर हम कफ कारक वस्तुओं का सेवन करेंगे तो उससे कफ की वृद्धि हो जाएगी और फिर बढ़ा हुआ जो कफ होएगा वो मेद, मांस और बस्ती में रहने वाले शारीरिक क्लेद को दूषित कर देगा, जिससे कफज प्रमेह की उत्पत्ति हो जाएगी। प्रमेह कुल 20 प्रकार का होता है, जिसमें कफज के 10 प्रकार बताए गए हैं, पित्तज के 6 प्रकार बताए गए हैं और वात के 4, ये टोटल 20 होते हैं। अब हम कफज प्रमेह के जो 10 प्रकार बताए गए हैं उनके बारे में बात करते हैं। पहला है उदक में, दूसरा इक्षु में, तीसरा सांद्र में, चौथा सांद्र प्रसाद, पांचवा शुक्ल में, छठा शुक्र में, सातवां शीत में, आठवां सिकता में, नौवां शनैर में और दसवां अलाल में। अब इन 10 नाम आपको इजीली लर्न हो जाएंगे। मैंने इसके लिए कोड बनाया है। उ ई सा सा शु शु she सी श आ।
ऊ से उदक में, उदक में की बात करते हैं। यह स्वच्छ, अधिक श्वेत, शीतल तथा गंधरहित उदक, उदक का मतलब होता है जल, मतलब जल की तरह मूत्र त्याग होता है इसके अंदर, इसलिए इसे उदक में कहते हैं। अब ई से इक्षु में, इक्षु मतलब गन्ना, गन्ना होता है तो इसमें इक्षु रस के समान मूत्र का त्याग होगा। मधुर, शीत, कुछ पिच्छिल, आविल, यह इक्षु में के अंतर्गत आते हैं। अब हम बात करते हैं जैसे सा, सा से सांद्र प्रसाद, मतलब जो पात्र में रखा हुआ जो बासी मूत्र होता है इसमें वो गाढ़ा हो जाता है। अब एक दूसरा सा आता है, उससे बनता है सांद्र प्रसाद। पात्र में रखा हुआ बासी मूत्र सांद्र तथा कुछ निर्मल होता है। अब शु मतलब शुक्ल में, इसमें चावल के आटे के वर्ण का बार बार मूत्र त्याग होता है। अब दूसरा शु है, उससे है शुक्र में, शुक्र के समान शुक्र मिले हुए मूत्र का बार बार त्याग करना। अब है she, she से शीत में, अत्यंत मधुर और शीतल मूत्र का बार बार त्याग करना। अब सी से है सिकता में, इसमें मूत्रगत दोषों का बालू के छोटे छोटे कणों के रूप में मूत्र मार्ग से निकलना। अब श से है शनैर में, मंद, वेग रहित, कठिनता से मूत्र का त्याग करना, ये शनिर्मय के अंतर्गत आता है। अब लास्ट है आ, आ से अलाल में, तंतुवत बंधे हुए तार से युक्त पिच्छिल मूत्र का त्याग करना, ये अलाल में के अंतर्गत आता है। ये कफज प्रमेह के दस प्रकार मैंने आपको बता दिए। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं पित्तज प्रमेह की। इसकी संप्राप्ति है उष्ण द्रव्यों का सेवन, जिससे पित्त की वृद्धि हो जाएगी। अगर पित्त बढ़ जाएगा तो बढ़ा हुआ पित्त मांस, मेद और शारीरिक क्लेद को विकृत करता है, जिससे पित्तज प्रमेह की उत्पत्ति हो जाती है। अब पित्तज प्रमेह छह प्रकार का बताया गया है, उनके नाम इस प्रकार है: क्षार में, काल में, नील में, मंजिष्ठा में, हारिद्र में और रक्त में। अब इसका कोड है, ये छह नाम आपको याद करने के लिए, शाकानी महार। क्या कोड है? शाकानी महार। अब क्षार में में क्या होता है कि गंध, वर्ण, रूप, स्पर्श में क्षार के समान मूत्र त्याग करना। अब नेक्स्ट है काल में कृष्ण तथा उष्ण मूत्र त्याग करना।
फिर नेक्स्ट है नील में नीलकंठ के पंख से समान वर्ण वाले या अम्ल मूत्र का त्याग करना। मंजिष्ठा में मंजिष्ठा के क्वाथ के वर्ण के समान मूत्र त्याग। फिर हरिद्र में हरिद्रावर्णी मूत्र त्याग करना। रक्त में में आम गंधी, लवण, उष्ण तथा रक्तवर्णी मूत्र त्याग करना। अब नेक्स्ट प्रमेय है वातज प्रमेय। इसमें क्या बताया गया है कि जो कफ और पित्त होते हैं, जब वात की अपेक्षा न्यून होते हैं तो बढ़ा हुआ वात धातुओं, वसा, मज्जा, ओज व लसिका को मूत्राशय में खींच कर ले आता है, तब वातज प्रमेह को उत्पन्न करता है। अब वातज प्रमेह के प्रकार चार प्रकार बताए गए हैं। पहला वसा में, दूसरा मज्जा में, तीसरा हस्ती में और चौथा मधु में। अब इसका कोड है वम हम, इससे आपको इजी याद रहेंगे ये। अब वसा में में क्या बताया गया है? वसा मिला हुआ या वसा के समान मूत्र त्याग करना। अब नेक्स्ट है मज्जा में मज्जा युक्त मूत्र का निकलना। हस्ती में मतवाले हाथी के समान अधिक मात्रा में तथा बार बार मूत्र त्याग करना। मधुमेह में कषाय, मधुर, पांडु एवं रुक्ष मूत्र का त्याग करना। ये हो गया आपका वातज प्रमेह। आपके तीनों प्रमेह कंप्लीट हो गए, वातज, पित्तज और कफज। आप इनके टाइप्स कोड से इजीली लर्न कर सकते हैं और आपको अच्छे से याद भी हो जाएंगे ये। अब हम बात करते हैं प्रमेह के दोष व दुष्य की। दोष तीन प्रकार बताए गए हैं और दुष्य दस प्रकार में बताए गए हैं। दोष कौन से हैं? वात, पित्त और कफ। और दुष्य मेद, रक्त, शुक्र, अंबु, वसा, लसिका, मज्जा, रस, ओज और मांस। यह दस प्रकार के बताए गए हैं। आपकी बुक में यह सीक्वेंस लिख रखी है जिससे आपको इजी लर्न हो जाए। जैसे सात धातु होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र। आप उसमें से अस्थि को हटा दें तो रस, रक्त, मांस, मेद, मज्जा और शुक्र, छः तो ये हो गए। प्लस फोर कौन से हैं? वसा, अंबु, लसिका और ओज। इस सीक्वेंस से लर्न कर लेना तो आपको लर्न रहेंगे। ये हो गए दोष और दुष्य। प्रमेह के पूर्व रूप।
फर्स्ट पॉइंट है स्वेद और शरीर से गंध का आना। नेक्स्ट, अंगों में शिथिलता, हृदय प्रदेश, नेत्र, जीभ व कान में मैलों का भरा रहना, शरीर का मोटा होना, गला व तालू का सूखना, मूत्र में चींटियों का लगना, शीतल द्रव्यों से अधिक प्रेम करना और केश व नख का बढ़ना, यह प्रमेह के पूर्व रूप बताए गए हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं चिकित्सा सूत्र। प्रमेह से पीड़ित रोगी दो प्रकार का होता है, पहला स्थूल व बलवान और दूसरा कृश व दुर्बल। कृश के लिए बृंहण चिकित्सा करनी चाहिए और स्थूल के लिए संशोधन का प्रयोग करना चाहिए। अब बताया गया है कि कफ प्रमेह से पीड़ित रोगियों के लिए मूंग के यूष अथवा तिक्त द्रव्यों के शाक से पुराने चावल का भात सेवन करना चाहिए। अब वातज प्रमेह में कि कफ और पित्त का अनुबंध देखकर स्नेह विधि की कल्पना करनी चाहिए। अब नेक्स्ट पॉइंट है, जिन कारणों से जो प्रमेह उत्पन्न होता है उन उन प्रमेहों में उन उन कारणों का सेवन नहीं करना चाहिए। यह चिकित्सा सूत्र है। अब बताया गया है साध्य असाध्यता। पूर्व रूप के साथ कफज व पित्तज प्रमेह क्रम से उत्पन्न वातज प्रमेह यह असाध्य होता है और पित्तज प्रमेह याप्य होता है। किंतु यदि पित्तज प्रमेह में भेद अधिक दुष्ट न हो तो पित्तज प्रमेह साध्य होता है। पित्तज प्रमेह में योग, त्रिकंटक आद्य स्नेह, फल त्रिकादि क्वाथ, लोद्र आसव और दंत्यासव। इस अध्याय में प्रमेह तथा मूत्रगत रक्तपित्त में भेद बताया गया है। प्रमेह रोग के पूर्व रूपों के बिना ही यदि हल्दी के समान रक्त मिला हुआ मूत्र निकलता है तो उसे प्रमेह नहीं समझना चाहिए, यह रक्तपित्त रोग होता है। अर्थात यह बताया गया है कि प्रमेह के पूर्व रूप के बाद यदि हल्दी के रंग के समान रक्त मिला हुआ मूत्र निकलता है तो उसे पित्तज प्रमेह के भेदों में बताए हुए जैसे रक्त में, मंजिष्ठ में और हरिद्र में को समझना चाहिए। और यदि प्रमेह का पूर्व रूप न हो तथा रक्तपित्त का पूर्व रूप हो और हल्दी के रंग का रुधिर मिला हुआ हो, हल्दी के रंग का रुधिर मिला हुआ मूत्र निकलता है तो उसे रक्तपित्त ही समझना चाहिए। ये हो गया भेद।
अब बात करते हैं नेक्स्ट, प्रमेह एक कुलज विकार है। कुलज बोलते हैं वंश परंपरा से होने वाले। प्रमेह एक कुलज विकार है क्योंकि यह बीज में दोष की तरह रहता है और अतः यह असाध्य ही होता है। यह आपका प्रमेह चैप्टर कंप्लीट।